Hello everyone, welcome back to online study zone. आज हम इस वीडियो में लेकर आए हैं bihar current affairs का सेट 12। ठीक है, I hope कि फ्रेंड्स इससे पहले कि आपने बाकी के पार्ट्स को ज़रूर देख लिया होगा। अब देखिए फ्रेंड्स, हमने आपको इतने सारे क्वेश्चंस करा दिए हैं कि एग्जाम्स में इससे बाहर तो देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन अभी भी हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि और भी जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते हैं जो ऑलरेडी बन चुके हैं, मतलब कि current affairs पिछले 6 महीने के अंदर, तो वो हम आपके साथ डिस्कशन कर रहे हैं। अब बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो रही है क्वेश्चंस को यहाँ पे जो कि लिखने में, क्योंकि अब क्वेश्चंस मिल नहीं रहा है। ऑलरेडी मैं आपको बहुत सारे क्वेश्चंस करा चुका हूँ, तो अब बार बार क्वेश्चंस रिपीट हो रहे हैं। तो मैं फिर भी कोशिश करूँगा आपके साथ कि रेगुलर एक सेट प्रोवाइड कराऊँ ताकि आपका रिवीजन्स भी चलता रहे और पीछे के जो क्वेश्चंस है उसको भी हम लोग थोड़ा सा डिस्कशन करते चलेंगे। ठीक है, तो आपको करना ये है कि रेगुलर हमारे साथ बने रहना है और साथ ही साथ जो वीडियो आपको प्रोवाइड कराई जा रही है आप उस पर फोकस करिए। ठीक है, तो चलिए ज़्यादा समय ना लेते हुए इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन देखिए क्या है कि पुलिस स्टेशन से लेकर के अस्पताल व बस स्टैंड की सभी जानकारी के लिए गृह दर्शन ऐप को लॉन्च किया गया कहाँ पे? तो सबसे पहली बात आपको ध्यान रखना है कि ये बिहार में ही लॉन्च किया गया, लेकिन पूछा जा सकता है कि गृह दर्शन ऐप को किसके द्वारा लॉन्च किया गया, तो बिहार के जो गृह विभाग है इसके द्वारा ये लॉन्च किया गया। ठीक है, इसे याद रखना है। और सेकेंड पॉइंट है कि मिस इंडिया का ग्लैमरस जो पुरस्कार है किसे मिला? मिस इंडिया का ग्लैमरस पुरस्कार मिला श्वेता सिंह को। तो श्वेता सिंह का संबंध कहाँ से होता है ये याद रखेंगे, सारण जिले से। अच्छा, सारण जिले से मैंने आपको बताया था कि देश का सबसे बड़ा जो कि एक टर्मिनल बनाया जा रहा है यहाँ पे, तो इसे भी याद रखिएगा, सारण जिले में टर्मिनल बनाया जा रहा है। ठीक है, तो श्वेता सिंह को क्या मिला है? मिस इंडिया का ग्लैमरस पुरस्कार दिया गया। नेक्स्ट पॉइंट बनता है कि मुख्यमंत्री ने नीरा उत्पादन के लिए कितने रुपए की अनुदान की घोषणा की है? नीरा उत्पादन के लिए कितने रुपए की अनुदान की घोषणा की है? तो यहाँ पे ध्यान रखना कि 1 लाख रुपए की घोषणा की गई है। और ये जो नीरा है इसका उत्पादन किससे किया जाता है? तो ताड़ी से बनाया जाता है। ताड़ी आपको तो पता ही होगा, तो ताड़ी से ये बनाया जाता है, इसे ध्यान रखेंगे। और यहाँ पे देखिए कुछ क्वेश्चंस ऑलरेडी है कि let's inspirebihar.org, ये एक प्रकार का वेबसाइट है, letsinspirebihar.org किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो ये लॉन्च किया गया उद्यमिता के विकास के लिए, उद्यमिता के विकास के लिए। इसका कारण क्या है, मेन पर्पस क्या होगा? तो लोगों को उद्यमी बनाना और बिहार के जो मजदूर हैं उनको पलायन करने से रोकना है। ठीक है, पलायन करने से रोकना इसका मेन पर्पस है letsinspirebihar.org का। ठीक है, तो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स कि अगर आप 67वीं बीपीएससी के लिए पीटी का कोर्स और साथ ही साथ बिहार एसएससी सीजीएल पीटी के लिए अगर एग्जाम्स की प्रिपरेशन आप कर रहे हैं और कोर्स लेना चाहते हैं तो हमारे एप्लीकेशंस पे बहुत अच्छे तरीके से सारी मटेरियल प्रोवाइड कराई गई है और रेगुलर हमारे साथ काफ़ी बच्चे जुड़ रहे हैं, तो अगर आपको भी जुड़ना है तो जुड़ सकते हैं। सबसे पहले करना आपको ये कि जो कि हमारा एप्लीकेशन है प्ले स्टोर पे आप उसको डाउनलोड करेंगे online study zone से, ये आपका लोगो है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दिया गया, डायरेक्ट भी आप जाकर के प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, इंस्टॉल कर लीजिएगा। उसके बाद फ़ोन नंबर से लॉगिन करने के पश्चात आपको स्टोर का ऑप्शन दिखेगा थर्ड नंबर पर, इस स्टोर में जाएंगे तो आपको बहुत सारी कोर्सेज दिख जाएगी। आपको जिस कोर्स को ज्वाइन करना आप उस कोर्स पे क्लिक करेंगे। कोर्स में क्लिक करने के बाद थोड़ा सा नीचे जाएंगे तो आपको इस तरह से पे नाउ का ऑप्शन दिख जाएगा। बहुत ही कम कीमत के साथ आपको अलग अलग कोर्सेज प्रोवाइड कराई जा रही है, तो आपको अगर ज्वाइन करना है तो ये आपके लिए काफ़ी अच्छा मौका है, जा करके ज्वाइन कर सकते हैं। सारी स्टडी नोट्स आपको वहीं पर मिलती है, PDF वगैरह वहीं पर मिलता है। चलिए अगला प्रश्न क्या बनता है कि हाल ही में खबरों में रही हरिमन 99 किस फल की एक प्रजाति है? हरिमन 99 हाल ही में जो कि खबरों में रहा था, चर्चा में रहा था, तो ये एक सेब की प्रजाति है, सेब, ठीक है, एप्पल की प्रजाति है, इसे याद रखना है। अगला प्रश्न है कि बिहार सरकार ने अपराधियों का डाटाबेस करने के लिए, तैयार करने के लिए किस ऐप को लागू किया या फिर किस ऐप को लॉन्च किया? तो इसका नाम रखा गया चक्र, ठीक है, चक्र इसका नाम रखा गया, तो इसे याद रखेंगे। अगला प्रश्न है कि बिहार के कितने जिलों में जैविक खेती के लिए योजना बनाई गई है? तो जैविक खेती के लिए अगर हम बात करें, योजना बनाई गई 25 जिलों में। अच्छा, आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूँ कि भारत का पहला ऐसा राज्य कौन सा था जो कि पूरी तरह से जैविक खेती बन चुका है, जैविक खेती पर आधारित बन चुका है? तो आप जल्दी से कमेंट करके बताइएगा। अगला प्रश्न है कि किस भाषा के प्रसिद्ध साहित्यकार लिली रे का हाल ही में निधन हो गया? लिली जो रे हैं इनका हाल ही में निधन हो गया और ये मैथिली भाषा की काफ़ी फेमस थी, जो कि एक साहित्यकार थी। और इनका जो उपन्यास था मरीचिका, मैंने इससे पहले वाली वीडियो में आपको बता चुका हूँ, उपन्यास मरीचिका के लिए इनको 1982 में यानी 1982 में साहित्य अकादमी पुरस्कार भी दिया जा चुका है और हाल ही में इनका निधन हो गया लिली रे का, मैथिली भाषा के जो कि एक साहित्यकार थे। किस जिले के पुनेरा धाम के विकास योजना को पर्यटन मंत्रालय द्वारा प्रसाद योजना में शामिल किया गया? तो ये आपको बताना है कि पुनेरा जो धाम है वो किस जिले के अंतर्गत आता है। पुनेरा धाम का संबंध हो जाता है सीतामढ़ी, ठीक है। सीतामढ़ी से संबंधित आपको पता होना चाहिए कि हाल ही में यहाँ पे सीता माता की जो कि सबसे ऊंची बड़ी कह सकते हैं या फिर ऊंची कह सकते हैं, यहाँ पे एक तरह से मूर्ति इनका बनाया जा रहा है। और साथ ही साथ सीतामढ़ी का बालूशाही जो है इसको जीआई टैग देने की घोषणा भी की गई थी, तो ये हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि श्री कृष्ण सेतु का उद्घाटन किस जिले में हुआ है? श्री कृष्ण सेतु का उद्घाटन किस जिले में हुआ है? तो ये मुंगेर जिले में हुआ है, मुंगेर जिले में, तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा। देखिए फ्रेंड्स, कल आपका 1 सितंबर हो जा रहा है और कल से अगर हम देखा जाए तो एग्जाम्स बीपीएससी को लेकर के मात्र आपके पास 19 दिन यानी कि 20 दिन बचा हुआ है, ठीक है, 20 दिन बचा हुआ है। तो हम इस 20 दिन में कोशिश करेंगे कि आपको अच्छे तरीके से अच्छे अच्छे कंटेंट के साथ रिवीजन्स करा दें ताकि एग्जाम्स के टाइम पर आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। और जो हमारी पीछे के करीब 35 से 40 वीडियो आई है स्पेशल बिहार पर, आप उसको ज़रूर देख लीजिएगा, उसको रेगुलर फॉलो करिए, क्योंकि अगर आप उस चीज़ों को मिस करेंगे तो फिर आपको कहीं ना कहीं 1 से 2 नंबर का लॉस हो सकता है। तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप हमारी पिछले करीब बिहार वाली जो आपका प्लेलिस्ट भी बना हुआ है, 67वीं बीपीएससी करके प्लेलिस्ट बना हुआ, उस प्लेलिस्ट में जाकर के जितनी वीडियो है उस सभी को देख लीजिएगा, क्योंकि एग्जाम्स में डेफिनेटली वहाँ से 5 से 7 क्वेश्चन देखने को मिलेगा, तो आप ज़रूर देख लीजिएगा। चलिए हम फिलहाल बढ़ते हैं अगले क्वेश्चंस की तरफ। और अगला प्रश्न हमारा बनता है कि देश का सबसे बड़ा फूड पार्क जो किस जिले में बनाया जा रहा है? तो सबसे बड़ा फूड पार्क बनाया जा रहा है कहाँ पे? मुजफ्फरपुर में। Muzaffarpur is the right answer, इसे ध्यान रखिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि बिहार कृषि विश्वविद्यालय द्वारा विकसित सैबर वन जो प्रजाति है, सैबर वन प्रजाति का संबंध किससे? सैबर वन प्रजाति का संबंध होता है मखाना से, मखाना, ठीक है। और एक प्रश्न ये भी याद रखिएगा कि तिलावे नदी जो है वो किसकी सहायक नदी है? तिलावे नदी कोसी की सहायक नदी है, ठीक है, कोसी की सहायक नदी है। अगला क्वेश्चन कि किस जिले के कालू घाट पर बिहार का सबसे बड़ा टर्मिनल बनेगा? अभी जस्ट मैंने आपको बताया कि सबसे बड़ा टर्मिनल बनाया जा रहा है कहाँ पे? सारण में। बिहार का सबसे बड़ा टर्मिनल कहाँ पे? सारण में बनाया जा रहा है और 2023 तक इसका पूरा होने का लक्ष्य रखा गया। तो कालू घाट पर बिहार के सबसे बड़ा टर्मिनल सारण में बनाया जा रहा है, राइट। आगे देखिए, नेक्स्ट प्रश्न है कि बिहार के सभी 71 योजनाओं की जानकारी किस एप्लीकेशन पर उपलब्ध होगी? तो उमंग जो एप्लीकेशन है इस पर बिहार के सभी 71 योजनाओं को यहाँ पे उपलब्ध करा दिया गया। और एक चीज़ और याद रखिएगा कि बिहार देश का प्रथम ऐसा राज्य बन चुका है जिसने अपनी सभी योजनाओं को डिजिटलाइज कर दिया है, डिजिटलाइज कर दिया है, ठीक है, ये याद रखेंगे। लास्ट क्वेश्चन है कि मुख्यमंत्री ग्रामीण सोलर स्ट्रीट लाइट योजना में राज्य सरकार की भागीदारी कितनी है? तो इसमें भागीदारी राज्य सरकार का 25% और केंद्र सरकार का 75%। तो ये याद रखना इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। तो देखिए ज़्यादा क्वेश्चंस तो नहीं बन सके, लेकिन जो भी क्वेश्चंस हैं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप इनको अच्छे से याद रखिए और प्रीवियस वीडियो को या जो कि रिवाइज करते चलिए, ठीक है। मास्टर वीडियो आपको अपलोड किया गया था 1 से 10 पार्ट तक, आप उसे देख करके रिवाइज कर सकते हैं। इसका पीडीएफ आपको 67वीं बीपीएससी के कोर्स में डाल दिया गया, आप जा करके वहाँ से भी पीडीएफ से रिविजन कर सकते हैं या फिर आप खुद से अपना नोट्स रेडी कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो हम चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.